नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। एक वीडियो social media में काफ़ी वायरल हो रहा है और ये वीडियो नहीं, बेसिकली ये समझिए कि कांग्रेस पार्टी के लिए वो कोई विस्फोट से कम नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में जो नज़र आ रहा है इसमें दो सबसे वरिष्ठ और सोनिया गांधी के बिल्कुल आंख नाक कान और सबसे बड़े सलाहकार GhulamNabi Azad और Ahmed Patel नज़र आ रहे हैं और साथ में इनके हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा नजर आ रहे हैं और ये लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं। बातचीत ये लोग क्या कर रहे हैं, तो ये बातचीत जो हो रही है वो ये हो रही है कि हरियाणा में जो चुनाव हो रहे हैं उसमें किस तरह से क्या है नहीं है। लेकिन सबसे मज़ेदार बात उसमें जो बातचीत का जो हिस्सा है वो ये है, वो आपस में इस बात पे बातचीत कर रहे हैं कि भाई संगठन कहाँ गायब है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ये पूछ रहे हैं कि संगठन कहाँ गायब है और इन तीनों की जो बातचीत का जो लब्बो लुभाव है, ऑडियो ज़्यादा क्लियर नहीं है लेकिन टीवी चैनलों पे भी काफ़ी चल रहा है, उस पर बहस हो रही है, जिसका लब्बो लुभाव यही है इस पूरी बातचीत का कि ये तीन वरिष्ठ लीडर, ये लोग चुनाव से पहले ही कांग्रेस पार्टी की पूरी हकीकत बयां कर रहे हैं कि पार्टी संगठन खत्म हो चुकी है, लीडरशिप नहीं है और वहाँ पे जो भी छोटे मोटे जो लीडर्स हैं वो आपस में ही जो लड़ भिड़ रहे हैं, सब अपने अपने उम्मीदवार को खड़ा करवाना चाह रहे हैं। तो ये हालात जो है चुनाव से ठीक पहले हरियाणा का, जो कांग्रेस के लीडर्स खुद आपस में बातचीत कर रहे हैं। अब ये कितना एथिकल है कि तीन लीडर्स के आपस की बातचीत, प्राइवेट बातचीत को सार्वजनिक किया जाए या ना किया जाए, ये एक अलग मसला है कि तीन लोग बातचीत कर रहे हैं और वो बातचीत जो है किसी कैमरे में रिकॉर्ड हो जाता है और आप उसको दिखाते हैं। लेकिन ये तो दौर है social media का, स्टिंग ऑपरेशन का। लोग जो प्राइवेटली कहते हैं, अपने ड्राइंग रूम में कहते हैं, कोई आदमी उसको रिकॉर्ड कर लेता है, उसको सार्वजनिक कर देता है। इसलिए ये सवाल जो एथिक्स का जो है वो तो ख़त्म हो चुका, लेकिन सवाल राजनीति का है कि कांग्रेस पार्टी किस तरह की राजनीति में लगी हुई है। Ahmed Patel को छोटे मोटे लीडर नहीं है कांग्रेस के लिए, जो पिछला दस साल कांग्रेस पार्टी की सरकार रही यूपीए के दौरान, Ahmed Patel सबसे ताकतवर व्यक्ति थे, प्रधानमंत्री से ज्यादा उनकी चलती थी।
ये प्रधानमंत्री के ऊपर एक किताब लिखी गई है, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, उसमें साफ जाहिर होता है कि, कि पावर सेंटर कांग्रेस पार्टी में कहाँ था। वो Ahmed Patel के पास था। वो सोनिया गांधी से सबसे नज़दीक लीडर हुआ करते थे और यूपीए सरकार के दौरान ये कहा जाता था कि किसी को कोई भी काम करवाना है तो वो Ahmed Patel के जरिए ही वो काम हो सकता है। जो हैसियत Ahmed Patel की कांग्रेस पार्टी में, सोनिया गांधी की कांग्रेस पार्टी में, वही हैसियत GhulamNabi Azad की है। आप देखिए, GhulamNabi Azad की वजह से कांग्रेस पार्टी कश्मीर के मुद्दे पे एक ऐसे रुख पे खड़ी है जिसको पूरी देश में जो है जिसके लोग जो है उसको, आ, उसकी निंदा कर रहे हैं। लेकिन फिर भी चूंकि वो सोनिया गांधी से इतने क्लोज हैं, सोनिया गांधी को उन पे इतना विश्वास है, और ये दो व्यक्ति माने सोनिया गांधी, राहुल गांधी के बाद अगर कांग्रेस पार्टी में जो दो सबसे बड़े लीडर्स हैं उनके सामने भूपेंद्र सिंह हुड्डा ये कह रहे हैं कि संगठन तो खत्म हो गई है, वहां तो कुछ नहीं हो सकता, जीतना बड़ा मुश्किल है। कम से कम आप ये समझिए कि कोई आदमी सोनिया गांधी के पास जा रहा हो, Ahmed Patel के पास जा रहा हो और GhulamNabi Azad के पास जा रहा हो और ये कह रहा हो कि भाई कांग्रेस पार्टी तो है ही नहीं, हम क्या करें? तो ये ऐसी शर्मनाक स्थिति कांग्रेस पार्टी की हो गई है। अब सवाल ये है कि इस स्थिति पे कांग्रेस पार्टी पहुंची कैसे? जिस लीडर्स के सामने ये छोटे-मोटे जो राज्यों के या बड़े-बड़े राज्यों के मुख्यमंत्री कायदे से खड़े नहीं होते थे, बोल नहीं पाते थे, आज उनके सामने ही संगठन को लेकर के उनको एक तरीके से आईना दिखाया जा रहा है। ये अपने आप में एक संकेत है। वो संकेत ये है कि जो रीजनल लेवल पे कांग्रेस पार्टी और उसके लीडर्स हैं, उनका गांधी परिवार से विश्वास उठता जा रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि GhulamNabi Azad और Ahmed Patel कांग्रेस पार्टी में गांधी परिवार के एक रिप्रेजेंटेटिव के रूप में वो लोगों से मिलते हैं। कांग्रेस पार्टी में इनकी जो, इनका जो वकार है वो इस तरीके से लिया जाता है। अब सवाल ये है कि इस हालात में कांग्रेस पार्टी पहुंची कैसे? चुनाव जीत, चुनाव में जीतना हारना एक अलग मसला है। बहुत जगह पे बीजेपी हारती है, बहुत जगह पे बहुत सारी पार्टीज हारती है। कांग्रेस पार्टी भी पहले चुनाव को हारती रही है।
लेकिन उससे संगठन इस लेवल पे पहुंच जाए ऐसा नहीं होता है कभी। जिस जगह पे बीजेपी, आप, आपने देखा होगा कि पिछले 10-20 सालों में जिन जिन जगहों पे हारी, वहाँ पे उसने संगठन को फिर से खड़ा किया, मजबूत किया, उसके लीडर्स को जो है वहाँ पे नर्चर किया गया। लेकिन अब जो कांग्रेस पार्टी में जो हो रहा है उसके लिए जिम्मेदार अगर कोई है तो वो राहुल गांधी है। राहुल गांधी इसलिए है कि राहुल गांधी ने जो जब से उन्होंने सोनिया गांधी से कमान ली, एक तरह से जो यूपीए का सेकेंड टर्म था, उस दौरान राहुल गांधी अपनी मनमर्जी से संगठन को चलाते रहे। उन्होंने नए लोगों को भर्ती किया, पुराने लोग उन लोगों को बाकायदा उन लोगों को साइडलाइन कर दिया। एक रेस, एक कंपटीशन जिसको कह सकते हैं कि अलग-अलग जनरेशन वॉर जो है वो कांग्रेस पार्टी में राहुल गांधी ने शुरू कर दी। कौन लोग आया नहीं आया, किसका कितना ज़मीनी ताकत है, वो बिना इस सबको देखे हुए राहुल गांधी ने अपने विम्स एंड फैंसी के ऊपर जो है संगठन को चलाया। इससे बहुत सारे लोग नाराज़ हुए, अलग-अलग पार्टीज में गए। हरियाणा का मसला आप देखिए, कल से वहाँ पे सोनिया गांधी के घर के बाहर वो प्रदर्शन चल रहा है। लोग यही कह रहे हैं कि जो 10 सीटों में जो 7 एमपीज हैं वो कांग्रेसी हैं, उनका बैकग्राउंड कांग्रेस का है। खट्टर सरकार के अंदर वो 14 के 14 बहुत सारे मतलब 14 विधायक जो हैं वो आ, कांग्रेस के बैकग्राउंड के हैं। तो कहने का मतलब है कि राहुल गांधी ने इस तरीके से संगठन को चलाया कि जो पुराने लोग, जमीनी लोग जो कांग्रेस पार्टी के साथ सालों से थे, वो अलग होना स्टार्ट हो गए। ये हर स्टेट में हुआ है, हर जगह, चाहे आप बिहार देख लीजिए, आप यूपी देख लीजिए, हरियाणा देख लीजिए, हर जगह ये स्थिति पैदा हुई है। दूसरी बात, जब चुनाव नजदीक आया 2014 का, आपने जो सीनियर लीडर्स हैं उनसे आपने न स्ट्रेटजी बनाने में, न उम्मीदवारों के चयन में, न किसी चीज़ में, प्रचार प्रसार, कैंपेन, किसी चीज़ में आपने इन लोगों की न राय ली, ना ही उनको राय देने के लायक छोड़ा। आप ये समझ लीजिए, ये फैसला करके सुना दिया करते थे, सारे लोग मान लिया करते थे। तो ऐसे हालात में GhulamNabi Azad और Ahmed Patel जैसे लीडर्स जो है, बाकायदा वो अपने आप को साइडलाइन उन्होंने खुद को कर लिया। जो कुछ ज़्यादा स्मार्ट बनने की उन्होंने कोशिश की तो उनके साथ बहुत तरीके बुरी तरीके से राहुल गांधी ने व्यवहार भी किया, उनको काफ़ी पब्लिकली उनको बेइज्जत भी किया। उसमें दिग्विजय सिंह साहब हैं एक। तो ये इस तरह से चलता रहा। और अब जब आप चुनाव हार गए तो कम से कम आप जो संगठन, जो जिन लोगों ने आपके लिए काम किया, उसको एकजुट करने की ज़रूरत थी।
तो मालूम चला कि प्रियंका गांधी और राहुल गांधी ने बाकायदा इस बात को मीटिंग्स में ये कहना उन्होंने शुरू कर दिया कि जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं वो कामचोर हैं, वो काम नहीं करते हैं, पैसे लेकर के चले जाते हैं, ये इन पे भरोसा करने के लायक नहीं है, ब्ला ब्ला, इस तरह की बातें जो आई। लेकिन अब सीधे सीधे अगर कोई कोई भी हल्का सा भी कॉमन सेंस अगर किसी को होता कांग्रेस पार्टी के अंदर, तो उन्हें मालूम था कि लोकसभा चुनाव के बाद फौरन हरियाणा और महाराष्ट्र में चुनाव होने वाले हैं, झारखंड में भी चुनाव होने वाला है, दिल्ली में भी चुनाव होने वाला है। तो आपको इन राज्यों में कुछ आपको फेरबदल करना था, कुछ स्ट्रेटजी बनानी थी, आपको कैंपेन के लिए जाना था। चुनाव जीतने के बाद मोदी और अमित शाह तो कैंपेन में उतर गए, बंगाल में भी कैंपेन करना शुरू कर दिया उन्होंने, जब अभी साल भर से ज़्यादा टाइम बचा हुआ है। लेकिन राहुल गांधी हारने के बाद ये अपने घर में बैठ गए। उन्होंने एक जिद पकड़ ली कि मुझे संगठन से नहीं कुछ आ, हमको अध्यक्ष पद पे नहीं बने रहना है। किसी तरीके से सोनिया गांधी ने इसको कमान संभाला और उसके बाद आपको जब आप कमज़ोर होने लग गए, गांधी परिवार, जब गांधी परिवार से लोगों का विश्वास उठता चला गया, जब इस लोगों को कांग्रेस के लीडर्स को समझ में आने लग गया कि गांधी परिवार और Ahmed Patel और GhulamNabi Azad की वजह से चुनाव नहीं जीते जा सकते, ये एमएलए नहीं जितवा सकते, ये उम्मीदवारों के कोई मदद नहीं कर सकते, तो विद्रोह होना तो लाजमी है। फिर यही विद्रोह हरियाणा में देखने को मिल रहा है। हरियाणा में दो गुट है, एक ashok tanwar का है और दूसरा हुड्डा साहब का। तो तंवर साहब तो सोनिया गांधी के घर के बाहर आंदोलन कर रहे हैं और हुड्डा साहब सोनिया गांधी के दो जो सबसे महत्वपूर्ण लीडर हैं उनको खरी खोटी सुना रहे हैं कि आप लोगों की वजह से संगठन खत्म हो गया, ये पूरी की पूरी पूरा आप लोगों ने तबाह कर दिया, कांग्रेस पार्टी को कैसे चुनाव जीतेगा आदमी। तो कहने का मतलब ये है कि कांग्रेस पार्टी जो अब तक ऐसा होता रहा था ट्रेडिशन कि कांग्रेस पार्टी जब जीता करती थी तो उसका ठीकरा गांधी परिवार के पास, सोनिया गांधी की वजह से जीत हुई, राहुल गांधी की वजह से जीत हुई, और जब कभी हार होती थी तो उसका ठीकरा जो है लोकल लीडर्स पर डाल दिया जाता था। लेकिन अब जो बदलाव आया है वो ये आया है कि कांग्रेस के लोग ही कहने कहना शुरू कर दिया है उन लोगों ने कि जो हार हो रही है ये गांधी परिवार की वजह से हो रही है, ये जो हार हो रही है, जो पार्टी की जो फजीयत हुई है, जो संगठन बर्बाद हुआ है, जहां पे कार्यकर्ता रूठ के चले गए हैं, उसके लिए राहुल गांधी जिम्मेदार है। तो ये कांग्रेस पार्टी की एक नई मुसीबत है। हर चुनाव में आपको इस चीज़ को देखना पड़ेगा और ये जो इस तरह का उदाहरण जो है हमारे सामने आएगा।
कांग्रेस पार्टी, राहुल गांधी, सोनिया गांधी को ये सोचना बहुत ही आवश्यक हो गया है कि वो सबसे पहले अपने पार्टी संगठन को कैसे मजबूत करेंगे, कैसे अपने कार्यकर्ताओं को फिर से वापस उनका विश्वास जीतेंगे और किस तरीके से आप चुनाव लड़ने के लायक संगठन को बनाएंगे। जीतने की बात तो बहुत दूर है, अभी आप उस पोजीशन में नहीं है कि आप किसी भी राज्य में बीजेपी को आप चुनौती दे सके अकेले। तो ये समस्या कांग्रेस पार्टी की है, बहुत गंभीर समस्या है ये। तो आप देखते रहिए opinion post इंटरनेट टीवी। हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक फ़ौरन पहुंचे। धन्यवाद।